Hello friends, आज हम law of sign या sign rule जिसे कहते हैं, हम उसका derivation देखेंगे, ठीके, सबसे पहले हम इसकी theorem को समझ ले, ठीके, theorem क्या कहती है, यहाँ पर मैंने इसकी theorem लिख रखी है, the sides of triangles are proportional to the sign of the angle opposite to them, ठीके, अब मानिए कि यह triangle है, a, b, c, ठीके, इसमें आप कोई सी भी side ले ले जिसे मैंन this a is proportional to the sign of the opposite angle, it is a ठीके, और इनको हम combine कर के इसे लिख सकते हैं, ठीके, तो हमें आझ की वीडियो में यह proof करना है ठीके, ठीके, तो चलिए हम शुरू करते हैं ठीक है ये ट्राइंगल थोड़ा बड़ा बना देता है ताकि आपको अच्छे समनी में आ जाए ये जो लॉव है ये कोई से भी ट्राइंगल के लिए वैलिड है ये वर्टेक्स है ये अंगल भी है और ये अंगल सी ठीक है बिसी की लेंग्ध है एक बराबर एक की लेंग्ध है ऐ अप ज्यान दीजिए कि वर्टेक्स ए के उपॉजिट्ट है उसे भी एक बोला के वेलए से सी अब हम मालेते हैं कि ये जो कि लेट्रे always स्ट्री ты तो अगर मैं सैन्ऐन भी निकलना चाहंब तो गया होगा पपैंडीक्लरat matar धू पैंट्रेक्ट्थ ठीक है जो कि किसके बराबर होगा है एच बाई सी ठीक है similarly अगर मैं साइन सी निकालना चाहूं यहां पर ठीक है तो साइन सी वुड़ बी इक्वल्स टू अपेंडिक्लोर अपर हाइपोटेनस ठीक है तो वह भी होगा एच बाई यहां से मैंच की वैल्यों निकाल हो तो वह क्या हो जाएगा C, sin B यहां से मैंच की वैल्यों निकाल हो तो वह हो जाएगा B, sin C ठीक है यह दोनों का left hand side same है तो यह दोनों equal होंगे so c sin b would be equals to b sin c that is sin b by b equals to sin c by c similarly अगर आप एक और अल्टिटूट यहां पर ले ठीक है और इसे हम मिटार दें ठीक है और इस अल्टिटूट की लेंग सपोज हम h1 ले ठीक है तो यहां से भी आपको सेम ऐसा रिलेशन मिलेगा जो की होगा sin a by a equals to sin c by c ठीक है यह भी sin a by a equals होगा sin c by c के और इन तिनों को हम एक साथ लिखना चाहें तो हम इसे लिख सकते हैं sin a by a equals to sin b by b equals to sin c by c ठीक है तो यह था law of sin या sign rule का derivation ठीक है यह कोई भी triangle के लिए वेरीट है whether it is acute angle whether it is obtuse angle और whether it is right angle triangle ठीक है मैं आपको थोड़ा अगर आपको obtuse angle से भी प्रूफ करना है तो भी आप प्रूफ कर सकते हैं यह obtuse angle triangle है ठीक है यह angle sorry इसका vertex ले लेते हैं a इसका ले लेते हैं b इसका ले लेते हैं c ठीक है तो obtuse angle एक लिए जो आप height calculate करेंगो उसको आपको triangle के भाहर से measure करना पड़ेगा ठीक है ठीक है तो यह छोटा सा B मैं आपको बता देता हूं ठीक है यह angle c है ठीक है और यह b है ठीक है यह भी है यह हो जाएगा 180-b 180-b सबसे बेले आपको बता दूं 180-b is also equals to sin b ठीक है तो अगर मैं यहां का sign निकालो sign b would be equals to h by size लिख देते हैं यह a हो जाएगा यह b हो जाएगा यह c हो जाएगा ठीक है एच बाइसी चोटा आप ट्रेंगल में और sign c भी आप लिख सकते हैं b by h sorry h by ठीक है तो इससे भी यही आप को निकल के आज जाएगा ठीक है तो बहुत जगह फॉर्म ले का जाता है ठीक है तो आपको ये बहुत अच्छय से आना चाहिए ठीक है I hope that this video will be helpful for you all and if you are new on my channel don't forget to subscribe. Thank you so much.